Hello everyone, Kimi Rathore की best recipe में आपका स्वागत है। आज की रेसिपी में हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं बहुत ही आसान तरीके से बनी Oil free sabudana खिचड़ी। जो लोग अपने खाने में तेल या घी का यूज़ नहीं करते हैं, वो लोग आने वाले नवरात्र में इस तरह से Oil free Vrat Wali Sabudana khichdi बनाकर खा सकते हैं। दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले आप लोगों से हमारी एक रिक्वेस्ट है, यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Like, share और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब हम फटाफट से देख लेते हैं ऑयल फ्री खिचड़ी आसान तरीके से कैसे बनाते हैं। Oil free Vrat Wali Sabudana khichdi बनाने के लिए हमने सामान लिया है दो उबले हुए आलू, पानी में भिगोए हुए पीनट और भिगोए हुए साबूदाना। दो आलू को उबालकर इसकी ऊपरी परत को छीलकर इस तरह से छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। हमने पीनट को दो घंटा पहले पानी में भिगोकर रख दिया था, ये इस तरह से फूल गए हैं। खिचड़ी बनाने से पहले साबूदाना को भी हमने दो से तीन बार साफ पानी से अच्छे से धोकर दो घंटे के लिए भिगोकर रख दिया था, ये भी अच्छे से फूल गए हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। सबसे पहले मूंगफली को भून लेंगे। गैस की आंच मीडियम रहने देंगे और हल्के चिटकने की आवाज़ आने तक पीनट को लगातार चलाते हुए भून लेंगे। दोस्तों, आप लोग भी अपने घर पर हमारी रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और इस तरह से Oil free sabudana khichdi बनाकर टेस्ट करिएगा, ये आप लोगों को भी बहुत पसंद आएगी। हमें मीडियम आंच पर पीनट को रोस्ट करते हुए तीन से चार मिनट हो गए हैं। तीन से चार मिनट रोस्ट होने के बाद पीनट का कलर हल्का चेंज हो गया है और ये अच्छे से भुन भी गए हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे और पीनट को प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। हमने पीनट को रोस्ट करने के बाद सात से आठ मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दिया था। ये पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं। सारे पीनट को मिक्सी में दरदरा पीस लेंगे। दोस्तों, आप लोग गीले पीनट की बजाय सूखे पीनट भी खिचड़ी में ऐड कर सकते हो, बट इस तरह से पानी में भिगोकर साबूदाना खिचड़ी बनाने से हमारी खिचड़ी का टेस्ट खाने में और बढ़ जाएगा। सारे पीनट को हमने इस तरह से दरदरा मिक्सी में पीस लिया है। Oil free खिचड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई में जीरा ऐड कर देंगे। गैस की आंच बिल्कुल धीमी रखेंगे और जीरा को थोड़ी देर भून लेंगे। जीरा थोड़ा भुन गया है, अब हम इसमें हरी मिर्च ऐड कर देंगे। धीमी आंच पर हरी मिर्च को भी थोड़ी देर चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे। हरी मिर्च भी थोड़ी सिक गई है, अब हम इसमें पीनट ऐड कर देंगे। पीनट को भी एक मिनट तक लगातार चलाते हुए भून लेंगे। मसाले के साथ पीनट भी अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। अब हम इसमें भिगोए हुए साबूदाना ऐड कर देंगे। साबूदाना को भी अच्छे से मिला देंगे। हमें धीमी आंच पर साबूदाना को पकाते हुए एक मिनट हो गया है। अब हम इसमें उबले हुए आलू ऐड कर देंगे। आलू को भी अच्छे से मिला देंगे। हमने व्रत वाली साबूदाना खिचड़ी बनाने के लिए ना ही तेल का यूज़ किया है और ना ही घी का यूज़ किया है। जो फ्रेंड्स अपने खाने में तेल या घी का यूज़ नहीं करते हैं, वो लोग व्रत में इस तरह से साबूदाना खिचड़ी बनाकर खा सकते हैं। अब हम इसमें एक टीस्पून सेंधा नमक ऐड कर देंगे। चार से पाँच कुटी हुई काली मिर्च ऐड कर देंगे। अच्छे से मिला देंगे। व्रत वाली साबूदाना खिचड़ी को और टेस्टी बनाने के लिए हम इसमें एक टीस्पून चीनी ऐड कर देंगे। यदि आप लोगों को साबूदाना खिचड़ी में चीनी नहीं ऐड करना हो तो आप लोग चीनी को स्किप भी कर सकते हैं। चीनी को भी अच्छे से मिला देंगे। हमारी व्रत वाली साबूदाना खिचड़ी बन गई है। अब हम गैस को बंद कर देंगे और पाँच मिनट के लिए इसे ढक देंगे। हमने गैस बंद करने के बाद साबूदाना खिचड़ी को पाँच मिनट के लिए ढककर रख दिया था ताकि इसमें थोड़ा बहुत कच्चापन हो, वो भी अच्छे से पक जाए। खिचड़ी बन गई है। अब इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ देंगे। हमारी Oil free Vrat Wali Sabudana khichdi देखने में जितनी डिलीशियस लग रही है, खाने में भी उतनी टेस्टी लगेगी। अब हम इसमें कट किया हुआ थोड़ा हरा धनिया ऐड कर देंगे। धनिया पत्ती को भी हमने साफ पानी से अच्छे से धोकर खिचड़ी में मिला दिया है। हमारी Oil free Sabudana khichdi बन गई है। अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप लोग इस तरह से व्रत वाली साबूदाना खिचड़ी बनाकर छाछ या दही के साथ भी खा सकते हो और ऐसे भी इसे खा सकते हो। खाने में बहुत स्वादिष्ट लगेगी। ऊपर से थोड़ा धनिया पत्ती डाल देंगे और थोड़ा नींबू का रस निचोड़ देंगे। दोस्तों, यदि आप लोगों को हमारी व्रत वाली Oil free Sabudana khichdi बनाने की रेसिपी पसंद आए हो तो आप लोग हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को हमारी रेसिपी कैसे लगी, ताकि हम आप लोगों के लिए हर रोज़ नई नई रेसिपीज़ लाते रहें। कल फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी में। धन्यवाद।